Hello and welcome you all, मैं हूँ धननजय साल 2020 के जून के महीने में इंडियन टूप्स और चाइनीज टूप्स के बीच में गालवान वैली में एक मैसिव वैलन क्लैश होता है जिसमें भारत के तरब से 20 जवान वीर गती को प्राप्त होते हैं और साथ में कुछ हमारे जवान घायल भी होते हैं और वहीं पे अगर हम बात करें चाइनीज टूप्स के बारे में तो तिल डेट गवर्मेंट आफ चाइना ये एकसेप्ट ही नहीं किये हैं कि उस वैलन क्लैश में इनके कितने टूप्स मारे गये थे कि उस खराब संबंद को नॉर्मल करते करते कम से कम साथ से लेके सत्तर राउंड्स ओफ मेटिंग्स करने पड़ें और इसी से संबंधित बीते रोज गवर्मेंट आफ इंडिया के द्वारा ओफिशली ये कहा जाता है कि भारत और चाइना इस बात पे अगरी हो गए है कि साल 2020 के एपरिल के महीने तक जिन सब पॉइंट्स के उपर चाइना पेट्रोलिंग करता था वो उन्ही सब पॉइंट्स के उपर पेट्रोलिंग करेगा और जिन सब areas में हमारे troops petrolling करते थें हमारे troops उनी सब areas में petrolling करेंगे यानि की status quo लेकिन इन सब के बीच एक बहुत ही बड़ा सवाल होता है वो ये है कि क्या भारत चाइना के उपर भरोसा कर सकता है भारत चाइना के उपर क्यों भरोसा नहीं कर सकता है जब इतनी सी बात आपको और मुझे सिर्फ articles पढ़के ही या कुछ घटनाओ को refer करके ही मालूम पढ़ जाएगा तो I am sure कि जो हमारे diplomats या bureaucrats ग्राउन पे काम करते हैं उनको भी ये बात की समझ होगी और साथ में अगर हम बात करें तो ये भी possibilities बनता हुआ दिख रहा कि अगर चाइना किसी भी तरीके से किसी भी point पे कहता है कि वो disengagement करना चाहता है तो यहाँ से chances ये भी बनते हैं कि चाइना सिर्फ वो काम दिखावा के लिए कर रहा और उसका जो plan है वो किसी और एडिया के तरफ shift हो गया इसी महीने के तेरा तारी को चाइना बांगलादेश में एक navy ship को dock करता है कहने का मतलब है कि चाहे आप बात कर ले Maldives का या स्रिलंका या बांगलादेश का तो as in country इनका कोई खास value नहीं है इनका जो value generate होता है वो इनका strategic location से होता है अगर किसी भी तरीके से चाइना हमारे close अधिक आता है तो वो हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा threat pose करता है और साथ में जिस तरीके से Chinese navy ship बांगलादेश में dock होते हैं तो यहां से भी chances काफी close हो जाता है या आप ये मान के चलिए कि इस navy ship में वो तमाम equipments लगे होंगे जिससे कि चाइना monitoring या spying करेगा तो भले एक तरफ चाइना officially ये accept कर रहा कि चलो ठीक है जो position 2020 April में था उसी position पे वापस आ जाते हैं लेकिन ये मानना कि चाइना सुधर गया है ये बिल्कुल भी हो ही नहीं सकता भारत और चाइना के line of actual control के dis engagement के बारे में सबसे पहले हमारे foreign secretary विकरभ मिस्री सर बताते हैं और जहां तक बात किया जा इस्टन लद्दाक के बारे में तो इन सब areas के बारे में कहा जाता है कि 20 points के आसपास कुछ areas है जिसको लेके भारत और चाइना के बीच में एक disagreement बना रहता है वहीं पे अगर आप अलग-अलग articles पढ़ेंगे तो ये जो number से वो उपर नीचे होते रहेंगे क्योंकि इन सब areas में बर्फ बारी काफी पढ़ता है तो इसलिए एक exact point को ढून पाना बहुत मुश्किल हो जाता है और जहां तक बात किया जाए dispute के बारे में तो normally आप किसी भी चीज़ के उपर dispute raise कर सकते हैं और वैसे भी अगर भारत और चाइना के बारे में थोड़ा सा एक bigger perspective में देखेंगे तो ये बात सही है कि चाइना on papers या maybe बहुत हद तक off papers भी इंडिया से कहीं जादा मजबूत है इसके जो global influence है वो हमसे कहीं जादा है तो यहां पर एक बात जो समझने वाली है वो ये है कि भले Chinese economy बहुत बड़ी है या in fact हमसे बड़ी है या चाइना का belt and road initiative है तो हम एक बात को ना भूले कि जब आपकी economy जितनी बड़ी होती है आपके लिए manage करना भी उतना ही सिरदर्द होता है और जहां तक बात किया जाए चाइना का belt and road initiative के बारे में तो ये एक complete तरीके से infrastructure development program है और जहां तक बात करे हम infrastructure development program के बारे में तो ये सारे जो programs होते हैं उसमें investment खूब लग जाता है और जो return आता है वो काफी सालों के बाद आता है तो भले अगर आप belt and road initiative को on papers पढ़ेंगे तो आपको ये एक massive plan दिखेगा लेकिन जो ground reality है वो ठीक इसके विपरीत है जहां पे बहुत सारे ऐसे reports है जिसके बारे में ये कहा जा रहा कि China के इस belt and road initiative करण उनके जो bank से उनके पास पैसे खतम हो गए है चाहे हम बात कर ले LOC के बारे में या बात कर ले LSE के बारे में ये सारे जो news होते हैं वो किसी भी देश के लिए काफी sensitive information या news होते हैं जिसके बारे में कोई भी देश बहुत खुल के बात नहीं करना चाहता है exactly कुछ ऐसा ही किया गया हमारे government of India के द्वारा या specifically हमारे foreign ministry के द्वारा जहां पर बहुत सारे ऐसे भी officers हैं जो ये मान रहें कि जिस तरीके से भारत और चाइना के बीच में dis engagement हुआ ये एक positive direction में है जहां तक बात किया जा हमारे प्रधान मंतरी मोदी जी के बारे में तो वो BRICS submit में participate करने के लिए रशिया पहुँच गया है BRICS का full form क्या है तो Brazil, Russia, India, China, South Africa और अगर आप इस group को देखेंगे तो BRICS के बारे में कहा जाता है कि ये western countries को counter करने के लिए बनाया गया है तो यहां से अगर आपको बहुत ही simple शब्दों में समझना है तो किसी भी तरीके से भारत, China, Russia ये नहीं दिखाएगा western countries को कि BRICS एक कमजोर group है यानि कि बीते को सालों में जिस तरीके से US या western countries या यूं कहले कि साल 1950 के बाद से हैं इन सब देशों का एक dominance है तो किसी भी तरीके से भारत या China एक लंबे war में जाना effort नहीं कर सकता है लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं है कि हम China के उपर भरोसा कर लें और उसके बाद किसी भी देश के पास अगर nuclear weapon आ जाता है तो कोई भी देश उसके साथ एक limit के बाद अधिक उलजना नहीं चाहता है अगर किसी भी तरीके से चाइना इंडिया को अधिक pressurize करेगा तो by default इंडिया को US या और कुछ western countries या खास करके वैसे groups की तरफ जाना पड़ेगा जिन सब groups के साथ चाइना के संबंद अच्छे नहीं है और वैसे भी बीते कुछ सालों से चाइना का जो ध्यान है वो अधिक गया है ताइवान के पास क्यूंकि ताइवान को US बढ़ चड़ कर वेपन्स दे रहा उसके military के साथ joint operations या military drill कर रहा तो as compared to India ताइवान के ऊपर चाइना का अधिक नजर है और जहां तक बात किया जाए Indian troops के बारे में तो Indian troops as compared to Chinese troops इनके पास war का कहीं ज़्यादा experience है और साथ में जब एक full-fledged war शुरू होता है तो उसके बात का circumstances काफी बदल जाता है तो नहीं तो भारत या चाइना एक दूसरे के साथ उलजना चाहेंग ये सारे जो actions होते हैं ये जस्ट एक aggressive action होता है ताकि China दिखा सके कि वो कितना powerful है उस region में I hope that you like the video अगर फिर भी मुझे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं see you in the next video have a wonderful day thank you take care goodbye